Hello friends, competition community के वीकली current affairs प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम देखते हैं पिछले वीक में साइंस एंड टेक्नोलॉजी और एनवायरनमेंट से रिलेटेड उन सभी महत्वपूर्ण current affairs को जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। पिछले वीक में हमने 8 मई तक के current affairs को कवर किया था। इसके आगे हम 9 से 15 मई तक के current affairs को कवर करेंगे जिनका संबंध एनवायरनमेंट, साइंस एंड टेक्नोलॉजी से है। और हमेशा की तरह हमारा अप्रोच एक ऐसा अप्रोच है जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आपको एग्जाम में हाई स्कोर को अचीव करने में डेफिनेटली हेल्प करेगा, क्योंकि हम इसके डायनेमिक यानी current affairs के साथ साथ हम इसके स्टैटिक पार्ट को भी कवर करते हैं और यही आपको ज़्यादा स्कोर अचीव करने में हेल्प करेगा। दूसरी महत्वपूर्ण बात, current affairs का ये प्रोग्राम तीन महत्वपूर्ण एरियाज को कवर करता है। The first one that is about the science, विज्ञान क्षेत्र को, दूसरा है टेक्नोलॉजी, प्रौद्योगिकी क्षेत्र को, और तीसरा होता है कि एनवायरनमेंट, पर्यावरण विज्ञान के क्षेत्र को। इन क्षेत्रों से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण current affairs आपके सामने हम लेकर आते हैं ताकि आपको एग्जाम में ज़्यादा स्कोर करने में आपको मदद मिले। So let we start today session of current affairs. तो आइए देखते हैं आज का सबसे महत्वपूर्ण स्लाइड आज के सेशन का, that is about the national technology day, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस। ये डे प्रतिवर्ष हम 11 मई को सेलिब्रेट करते हैं। क्यों मनाते हैं? क्योंकि 11 मई, 11 मई उन्नीस सौ अंठानवे को हम देखते हैं कि भारत ने क्या किया था, पोखरण 2 का टेस्ट किया था। पोखरण 2 की सफलता के बाद भारत एक न्यूक्लियर पावर कंट्री बन गया था। भारत के पास एटॉमिक पावर हो गई थी, न्यूक्लियर पावर कंट्री बन गया था। That means कि भारत ने परमाणु बम बना लिया था। ठीक, तो उस डे के बाद से हम देखते हैं एवरी ईयर हम 11 मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाते हैं। प्रौद्योगिकी दिवस का ये संबंध सिर्फ पोखरण 2 तक ही सीमित नहीं है, बल्कि भारत की जो वैज्ञानिक दक्षता है, भारत का जो टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट है, साइंटिस्ट का सबका जो अचीवमेंट है, उसका जो महत्व है, इन सभी को भी इस दिन याद किया जाता है और एवरी ईयर हम इसे 11 मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस के रूप में मनाते हैं। याद रखना फ्रेंड्स, मैंने राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस नेशनल टेक्नोलॉजी डे कहा है। यदि हम राष्ट्रीय विज्ञान दिवस की बात करें, नेशनल साइंस डे की बात करें, तो वो होता है 28 फरवरी को हम प्रतिवर्ष क्या करते हैं, नेशनल, आ, साइंस डे मनाते हैं। 28 फरवरी को इसलिए मनाते हैं क्योंकि इसी दिन सर सी वी रमन साहब ने जो है रमन प्रभाव, रमन इफेक्ट की खोज की थी और इनके याद में, क्योंकि इसी के कारण फिजिक्स के क्षेत्र में इनको क्या है नोबेल प्राइज मिला था, तो डॉक्टर सी वी रमन की याद में, उनके रमन प्रभाव की खोज की याद में 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। ये बातें सभी को समझ में आ गई। अब यहाँ पे देखें कि वर्ष 2022 का जो थीम था, नेशनल टेक्नोलॉजी डे का, वो क्या था? सस्टेनेबल भविष्य के लिए विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी में एकीकृत दृष्टिकोण, the integrated approach in science and technology for a sustainable future. ये इस वर्ष का थीम है नेशनल टेक्नोलॉजी डे का। आई होप ये सभी बातें आप समझ में आ गई आपको। अब let we start the next important content of this important national technology day. राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस का संबंध जब पोखरण 2 के साथ है तो पोखरण 2 से रिलेटेड या पोखरण टेस्ट से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण बातें आपको जानना जरूरी है। तो यहाँ पे इमेज में देख रहे हैं कलाम साहब को, डॉक्टर कलाम है। डॉक्टर कलाम एवं अन्य वैज्ञानिकों की मदद से भारत क्या है, एक न्यूक्लियर पावर कंट्री बना था। कैसे बना था, क्या महत्वपूर्ण घटनाएं थी, जो स्टैटिक पार्ट है यहाँ पे ध्यान रखिए। तो भारत ने परमाणु का दो बार टेस्ट किया था, पोखरण 1 एक कहते हैं इसे, पोखरण 1 कहते हैं, और दूसरा है पोखरण 2। तो पोखरण 1 और पोखरण 2 से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण कंटेंट याद रखें क्योंकि एग्जाम में कई दफा यहाँ पे इसको पूछा गया है। तो यहाँ पे दोनों के बारे में कुछ बातें समझें। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले इस इमेज में जिसमें डॉक्टर कलाम, उसके बाद देखते हैं प्रोफेसर चिदम्बरम और यहाँ पे डॉक्टर अनिल काकोडकर दिखाई दे रहे हैं। ये तीन महत्वपूर्ण ऐसे साइंटिस्ट हैं जहां पे जिनकी मदद से ना भारत ने क्या है परमाणु बम बनाने का सफलतापूर्वक कीर्तिमान रचा था। ये था पोखरण 2 में, ये था पोखरण 2 में। पोखरण 2 जो हुआ था, दो महत्वपूर्ण डेट है। एक्चुअल में डेट को आप इस प्रकार याद रखें। इस नीचे वाले इमेज को देखिए, इस नीचे वाले इमेज में देखेंगे यहाँ पे तीन डेट है। 18 मई 1974 जिसमें पोखरण 1 का डेट है। उसके बाद देखते हैं 11 मई उन्नीस सौ अंठानवे को जब भारत ने क्या किया, यहाँ पे परमाणु बम बनाया, और उसके बाद उसके दो दिन बाद 13 मई उन्नीस सौ अंठानवे के बाद जो है उस डेट को और टेस्ट किया था। तो ये है आपका पोखरण 2 का डेट। ये दोनों पोखरण 2 का डेट है और ये पोखरण 1 का डेट है। तो ये एग्जाम में आपको पूछा जा सकता है। तो थोड़ा सा यहाँ पे कुछ बातें समझ लेते हैं इससे रिलेटेड जो आपके एग्जाम में काम आ सकती हैं। तो देखिए पोखरण 1, जब पोखरण 1 को देखते हैं तो पोखरण 1 कब हुआ था यहाँ पे हमने समझा, ये डेट है देख रहे हैं कि आपका 18 मई, 18 मई 1974 को, 1997, 1974 को। इसमें किनका सबसे बड़ा योगदान है याद रखना, इस समय जो है भारत में परमाणु विज्ञान के जो, भारत में जो एटम बम के जनक हैं डॉक्टर राजा रमन्ना, डॉक्टर राजा रमन्ना और दूसरा नाम है डॉक्टर बसंती, बसंती दुलाल नाग चौधरी, बसंती दुलाल नाग चौधरी। ये इस समय जो है जब पोखरण 1 के टेस्ट के समय थे।
अब देखिए यहाँ पे जब पोखरण वन का टेस्ट किया हमने, वहां पे परमाणु बम बनाना हमारा ऑब्जेक्टिव बिल्कुल नहीं था। हमारा ऑब्जेक्टिव था शांतिपूर्ण उद्देश्य, यानी कि पीसफुल ऑब्जेक्टिव्स के लिए हम यहाँ पे विद परमिशन यहाँ पे पहली बार हम देख रहे थे कि पोखरण वन का टेस्ट कर रहे थे। इसीलिए भारत के पास, भारत की में के जो है बहुत सारी प्रॉब्लम्स नहीं आई। ठीक है, यहाँ पे देखना कि शांतिपूर्ण उद्देश्यों के लिए यहाँ पे भारत ने पहला पोखरण टेस्ट वन किया था। और इस समय जो है, जो हेल्पफुल जो ऑर्गेनाइजेशन थे, जो सहायक, जो मददगार, जो करने वाले, मदद करने वाले जो संगठन थी, उनका नाम था यहाँ पे Bhabha atomic research centre BARC, और दूसरा था डीआरडीओ। डीआरडीओ से संबंध क्या है? डॉक्टर बसंती दुलाल नाग चौधरी का है, और भाभा एटॉमिक रिसर्च से संबंध क्या है? डॉक्टर राजा रमन्ना से। ठीक है, तो यहाँ पे याद रखना शांतिपूर्ण उद्देश्य था, है ना, पीसफुल ऑब्जेक्टिव था ये पहला समय में। ठीक, अब दूसरा याद रखें, दूसरा याद रखें कि यहाँ पे पोखरण टू के समय, पोखरण टू का डेट क्या देखिए हमने 11 मई, तो 11 मई को हमने तीन टेस्ट किया। ठीक है, तीन टेस्ट किया, और उसके बाद देखते हैं 13 मई को हमने दो और टेस्ट किया। ठीक है, उस प्रकार देखते हैं कि टोटल पांच टेस्ट किए थे इस दो महत्वपूर्ण दिनों में। ठीक है, अब यहाँ पे पहला जो तीन टेस्ट है ये आपको कई बार पूछा जा सकता है, तो इसका तीन टेस्ट याद रखना। पहला जो है न्यूक्लियर फ्यूजन से संबंधित था, नाभिकीय संलयन से संबंधित था। दूसरा हम देखते हैं ये था परमाणु बम से संबंधित था, और तीसरा हम देखते हैं हमारा जो तकनीकी क्षमता, तकनीकी क्षमता की एक्सपेरिमेंट से संबंधित था। ठीक है, तो यहाँ पे तीन टेस्ट था, बचे हुए जो टेस्ट थे वो है कुछ एक्सपेरिमेंट को लेकर थे। ठीक है, तो ये है पोखरण टू का टेस्ट जो है, पोखरण टू जो है ग्यारह मई उन्नीस सौ अंठानवे और तेरह मई जो है उन्नीस सौ अंठानवे। अब ये है उन्नीस सौ चौहत्तर, तो यहाँ पे उन्नीस सौ अंठानवे के कारण जो है इस मिशन को, पोखरण टू मिशन को क्या नाम दिया गया था? इसे नाम दिया गया था शक्ति 98। तो शक्ति 98 का संबंध किससे है एग्जाम में पूछा जाता है, तो पोखरण टू से संबंधित है। अब पोखरण वन का जो है इसको दिया गया था लाफिंग बुद्धा या smiling Buddha, not laughing, smiling Buddha. ठीक है, स्माइलिंग बुद्धा, ठीक है, ये इस मिशन का नाम दिया गया था। बस इतनी बातें यहां से याद रखिएगा। ठीक, अब यहां पे एक बात आपको समझना है कि पोखरण वन हो या टू हो, इस समय भारत का जो, भारत की जो परिस्थिति थी वो बहुत ही जटिल या बहुत ही कठिन थी, जिसमें कि देखते हैं कि पोखरण टू के समय जो है अमेरिकी सैटेलाइट भारत पर बहुत निगाहें गड़ा के रखी थी। लेकिन पोखरण वन के समय हम देखते हैं क्योंकि पीसफुल ऑब्जेक्टिव थे, फिर भी हम जितना हमारा एक्सपेक्टेशन था वो एक्सपेक्टेशन के अनुसार हम सफलता नहीं हासिल कर पाए थे। हालांकि हमने जो ऑब्जेक्टिव्स, हमने जो कुछ टेस्ट किए थे उसमें हम सफल हो गए थे, ठीक है। इसी कारण पोखरण टू में हमने एक बड़े लेवल पर, बड़े स्तर पर यहाँ पे उसे क्या करने, जो है सफल बनाने का प्रयास किया था, इसलिए यहाँ पे हमको सेना की मदद भी जरूरत पड़ी थी पोखरण टू में। तो पोखरण टू में जैसे कि कौन-कौन से जो संगठन जो है सहायक थे, जिसमें फिर से नाम आ जाता है, कौन-कौन सा नाम आ जाएगा, इसमें भी बार्क आ जाएगा, इसमें भी डीआरडीओ आ जाएगा, और इसमें एक आता है डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी, परमाणु ऊर्जा विभाग। तो पोखरण टू का संबंध क्या है, किन किन तीन विभागों के समन्वय से हुआ है? परमाणु ऊर्जा विभाग, डीआरडीओ और भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर। आप सभी को इन तीनों का नाम फुल फॉर्म पता होगा। भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर जिसका हेडक्वार्टर कहां पे है, ट्रॉम्बे में है। DRDO defence research and development organisation जिसका हेडक्वार्टर कहां पे, नई दिल्ली पर है, जो रक्षा उत्पाद बनाती है, ठीक है। और डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी, परमाणु ऊर्जा विभाग, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ चौवन में हुई थी, ठीक है। तो ये बातें आपको याद रखनी है, स्टैटिक पार्ट है, कई बार एग्जाम में पूछा जा सकता है। एक बात और भी समझें कि जब हम यहाँ पे टेस्ट कर रहे थे तो टेस्ट कर रहे थे तो हमारे पास यहाँ देखना पहला है संलयन, यानी कि फ्यूजन यूज किया गया था। तो इस समय जो फ्यूल यूज किया गया था उसे ड्यूटेरियम कहते हैं। लेकिन जब परमाणु बम बनाया गया था उस समय हम यूज किए थे यूरेनियम और प्लूटोनियम। तो यूरेनियम 233 और प्लूटोनियम जो है यहाँ पे हमने उपयोग किया था, ठीक है। तो बस ये बातें आपको याद रखनी है, क्योंकि पहले चरण में हम यहाँ पे प्लूटोनियम पर ही पूरा सब चीज किए थे। यूरेनियम सबसे बेस्ट मटेरियल माना जाता है फॉर द फ्यूल, या ईंधन का सबसे, जो है सबसे बेस्ट न्यूक्लियर पावर जहां पे बनती है, यानी कि न्यूक्लियर ईंधन कौन सा है, वो है आपका यूरेनियम, ठीक है। तो ये बातें आपको समझ में आ गई। अब कुछ बातें यहाँ पे और भी छुपी हुई हैं, देखिए Pokhran test 1974 when the Buddha smiled, ठीक है। जब जो है ये जो है 1974 का ये जो मिशन हुआ था, यहाँ पे कुछ बातें समझनी है। इस समय जो है प्राइम मिनिस्टर कौन थे? प्राइम मिनिस्टर थे आयरन लेडी इंदिरा गांधी, ठीक है। आयरन लेडी क्यों कह रहे हैं इसे भी समझिए, ठीक है। तो यहाँ पे पहली बात ये समझ लीजिए कि इस समय जो है पोखरण वन के समय प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी थी, और दूसरा जो था जो है जब पोखरण टू हमने टेस्ट किया तो इस समय जो है प्राइम मिनिस्टर थे अटल बिहारी वाजपेयी साहब। तो ठीक है, यहाँ पे थे अटल बिहारी वाजपेयी साहब। तो कुछ बातें यहाँ पे समझ जाइए इससे रिलेटेड जो आपको कई बार काम आ सकती है। तो वाजपेयी साहब का एक महत्वपूर्ण नारा था, ठीक है, क्या आप बता सकते हो महत्वपूर्ण नारा कौन सा था? जैसे कि आप यहाँ पे सुनते हैं कि हम जय जवान जय किसान तो कई बार सुनते हैं, ठीक है। इस समय वाजपेयी साहब ने उसे आगे बढ़ाते हुए जय जवान जय किसान और जय विज्ञान का नारा दिया था। ये कब? उन्नीस सौ अंठानवे में, जब हम देखते हैं पोखरण टू का सफलतापूर्वक परीक्षण हो गया था। यही वाजपेयी साहब ने इंदिरा गांधी को साक्षात दुर्गा का रूप कहा था, क्योंकि 1974 में जब हम पहला टेस्ट कर रहे थे पोखरण का, तो ये भारत के लिए बहुत ही कठिन परिस्थिति थी। किस संदर्भ में कठिन परिस्थिति थी? क्योंकि हम जो है 1971 और 1965 के वॉर के बाद की परिस्थिति है, जब सिर्फ हमारा जो फ्रेंड नेशन था रशिया और हमारा जो लाइक हमारे अगेंस्ट में कौन खड़ा था, यूएसए। तो उसके बावजूद हमने पोखरण वन का टेस्ट किया था। और इसके जस्ट पहले 1971 में आपको पता होगा बांग्लादेश का क्रिएशन भी हुआ था। तो यहाँ पे समझेंगे इंदिरा गांधी ने इतने कठिन परिस्थिति में भी क्या है पोखरण वन का टेस्ट करवाया था। इसी कारण जो है इनके साहस के कारण जो है इनको आयरन लेडी कहा जाता है। और भी बहुत सारे इनका जो है टास्क था, काम था, योगदान था। लेकिन बेसिकली अगर हम technology development of India after independence को देखते हैं तो भारत की जो तीन महत्वपूर्ण टेक्नोलॉजी है, जिसमें पार्ट वन आता है आपका न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी, पार्ट टू आता है आपका डिफेंस टेक्नोलॉजी और पार्ट थ्री आता है आपका स्पेस टेक्नोलॉजी। तो तीनों टेक्नोलॉजी ने भारत के डेवलपमेंट में बहुत बड़ा योगदान दिया है। तो यहाँ पे याद रखना कि डॉक्टर कलाम जो हैं, डॉक्टर कलाम, प्रोफेसर चिदम्बरम और डॉक्टर अनिल काकोडकर, ये तीनों ने क्या है एक बहुत साहस का परिचय देते हुए भारत को जो है उन्नीस सौ अंठानवे में न्यूक्लियर पावर कंट्री बनाने में बड़ा योगदान दिया था। ठीक है, तो ये बातें आपको याद रखनी होगी। परमाणु मूवी भी अगर आप देखेंगे तो यही इसी के बारे में बताया गया है। ठीक है, ये बातें सभी को समझ में आ गई। ये है basically that is the static part of your nuclear power of India. ठीक, अब आगे देखते हैं हम। तो आज का दूसरा महत्वपूर्ण स्लाइड यहां पे देखिए, वो है आपका वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे। ठीक है, विश्व प्रवासी पक्षी दिवस। अब यहाँ पे पक्षियों को क्यों इतना इंपॉर्टेंस दिया जाता है समझिए, क्योंकि पक्षी यानी बर्ड्स क्या होते हैं, पर्यावरणीय स्वास्थ्य का संकेतक होते हैं, Environmental हेल्थ का जो है इंडिकेटर होते हैं, क्योंकि बर्ड आसानी से कहीं भी, भी दिख जाते हैं। अब किसी जगह बर्ड की पॉपुलेशन इतनी डिक्रीज हो रही है या फिर आसानी से नहीं दिख रही है तो आसानी से समझ सकते हैं यहाँ की क्लाइमेटिक कंडीशन थोड़ा सा तो गड़बड़ है। अब यहाँ पे समझिए कि विश्व प्रवासी पक्षी दिवस क्यों मनाया जाता है। वो इसलिए मनाया जाता है क्योंकि यहाँ पे बर्ड का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है इकोसिस्टम में। क्योंकि यहाँ पे समझें उन सभी पार्ट को, फिर स्टैटिक पार्ट को समझेंगे, पहले उसका थोड़ा डायनेमिक पार्ट को समझते हैं कि विश्व प्रवासी पक्षी दिवस जो है कब मनाया जाता है, इस वर्ष कब मनाया गया है। और आप याद रखना ये एक ऐसा डेट है जिसको याद करने की कोशिश मत करना, लॉजिक लगाना है आपको। ठीक है, लॉजिक ऐसा लगाना है कि अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी पक्षी दिवस यहाँ पे दिया हुआ है, देखो एक डेट है चौदह मई और दूसरा देखते हैं आठ अक्टूबर दो हज़ार बाईस को मनाया जाएगा। अब यहाँ पे इतना समझ लिए, इसे आपने रट्टा मार लिया और अगली बार जो है हमने ये डेट को याद किया है तो अगली बार वो मिस्टेक हो सकता है। एक्चुअल में इसमें लॉजिक ऐसा लगाना होता है कि एवरी ईयर जो मई का जो है आपका देखते हैं सेकंड शनिवार, ठीक है, और जो है अक्टूबर का जो है पहला शनिवार को, जो अक्टूबर का भी सेकंड शनिवार, ठीक है, तो वो होता है आपका प्रवासी पक्षी दिवस, ठीक। तो यहाँ पे देखते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी पक्षी दिवस 14 मई, मई का सेकंड शनिवार होगा, और 8 अक्टूबर भी अगर आप चेक करेंगे ये भी मई जो है अक्टूबर का सेकंड शनिवार होगा। तो second Saturday of May and October वो डेट होता है कि वर्ल्ड प्रवासी पक्षी दिवस है। ये एकमात्र ऐसा डे है जिसे दो बार मनाया जाता है साल भर में, ठीक है। तो ये बातें याद रखेंगे आपको। वर्ष 2006 से शुरुआत की गई थी, दो बार मनाया जाता, मैंने बताया क्यों मनाया जाता है, क्योंकि प्रवासी पक्षी और उनके आवासों की रक्षा करने की आवश्यकता पर प्रकाश डालने का यह दिन है, मतलब उसको हम याद करने का दिन है, ठीक है। और इस वर्ष की जो थीम है वो क्या है, विश्व प्रवासी पक्षी दिवस की थीम क्या है, प्रकाश प्रदूषण यानी कि लाइट पोल्यूशन है। क्या है, लाइट पोल्यूशन है इस बार का जो है थीम है, क्योंकि लाइट पोल्यूशन, प्रकाश प्रदूषण, रात में जो है बहुत जगह अगर लाइट जलाया जाता है, जैसे कि आप देखते हैं शहरी क्षेत्रों में या शहर के जो सटे हुए क्षेत्रों में, तो वहां जब बर्ड जो है माइग्रेट करके जाते रहते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाते रहते हैं, तो उनके कारण उनके आंखों में रोशनी पड़ती है, तो उसके कारण वो किसी दीवार से या किसी से टकरा जाते हैं, उसकी डेथ हो जाती है, ठीक है। तो याद रखना कि हर साल जो है ये जो आर्टिफिशियल लाइट है कम से कम दो फीसदी जो है वो इसका इंक्रीजिंग रेट है, और कई जो, जो पक्षी होते हैं उन पर जो है वो नेगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा है, क्योंकि किसके कारण जो है प्रकाश प्रदूषण के कारण, लाइट पोल्यूशन के कारण, ठीक है। तो एवरी ईयर यहाँ इसे कई सारे बर्ड की डेथ हो जाती है। अब ये जो माइग्रेटरी बर्ड देख रहे हैं, ये जैसे इंडिया है, अलग-अलग क्षेत्रों से माइग्रेट होके जाते आते हैं और यहाँ पे आते हैं, तो चूंकि यहाँ एक लंबा समय यहाँ पे बिताते हैं, जैसे अक्टूबर, सितंबर अक्टूबर से आने के बाद करीब मार्च अप्रैल जब यहाँ पे समर चलने स्टार्ट होने लगता है, तब यहाँ पे गर्मी बढ़ने लगती है, तो वो वापस अपनी जगह पे चले जाते हैं, अपने जहाँ पे आए हुए थे। तो वहाँ पे जाने पर वो फिर से उतना लंबा समय वहाँ बिताते हैं और अगले साल जो है फिर यहाँ माइग्रेट करके आ जाते हैं। अब जब माइग्रेशन ऑफ बर्ड आता होता है तो कुछ बातें यहाँ पे समझिए कि जब बर्ड का माइग्रेशन होता है तो क्या-क्या बातें होती हैं। तो बर्ड का जब माइग्रेशन होगा तो चूंकि ये क्या है, पॉलिनेशन यानी परागण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। किसी फल के बीजों को क्या है, खाते हैं और दूसरी जगह फैलाने में काम करते हैं। उसके बाद जो है जब वो हवा पानी के कांटेक्ट में आएगा तो उसके बाद क्या है, मॉइस्चर उसमें कांटेक्ट में आएगा, तो उसके बाद वो एक नया पौधा खुद ब खुद तैयार हो जाता है। तो इस प्रकार एक पक्षी नहीं, बहुत सारे पक्षियां इस प्रकार बीजों का वितरण करते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सीड्स, ठीक है। दूसरा मैंने पहला मैंने बताया था परागण यानी पॉलिनेशन, जिसके कारण डाइवर्सिटी बढ़ती है। दूसरे का कारण मैंने बताया कि सीड का डिस्ट्रीब्यूशन होता है, है ना, फैला देते हैं। तीसरा कारण ये होता है कि पर्यावरण के स्वास्थ्य का ये सूचक होते हैं, ठीक है। चौथा कारण ये है, बर्ड को हम इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि बर्ड एक ऐसा पार्ट होता है जो बहुत सारे आ, कह सकते हैं जो पौधों में या उनके फ्लावर्स में बहुत सारे इंसेक्ट को खाते हैं, कीड़ों को खा जाते हैं, मतलब ये फूड चेन का एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, ठीक है। और यहाँ पे इकोसिस्टम को बैलेंस करने में भी बड़ा योगदान होता है। ऐसे बहुत सारे रीजंस हैं, इसलिए बर्ड को बड़ा इंपॉर्टेंस दिया जाता है। इस साल जो है देखते हैं कि state of world's bird birds report जो है रिलीज किया गया है, जिसमें कि अलग-अलग बर्ड्स के बारे में उनका जो है पॉपुलेशन डिक्रीज हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, ये बताया गया है। ये बातें याद रखना कि ऐसा इंडियन कंटेक्स्ट में भी आता है, भारत में भी ऐसा बर्ड, अ, जो है रिपोर्ट आता है, state of India's bird report भी आता है, ठीक है। बस इसका एक ट्रेंड समझ लीजिए, ये एग्जाम के लिहाज से राष्ट्रीय स्तर के एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो ध्यान रखना कि इस समीक्षा के अनुसार जो है लगभग बर्ड की जो है पॉपुलेशन में 48% की पॉपुलेशन में उसकी है जो है डिक्रीजमेंट या उसका जो है गिरावट दर्ज की गई है। तो पॉपुलेशन 48% डिक्रीज हुआ है, ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है because of climatic challenge, because of आ, कहना चाहिए बहुत सारे नेचुरल हैबिटाट, प्राकृतिक आवास को नुकसान पहुंचाने में। आपको एग्जाम में पूछा जाता है कि जैव विविधता का सर्वाधिक नुकसान कब होता है? जब उसके प्राकृतिक आवास को आप क्या करें, नुकसान पहुंचाएं, तो उसका जो है सर्वाधिक नुकसान होता है, क्योंकि वो पूरा उनका आवास, उनका भोजन है ना, वहां का ओवरऑल जो है इकोसिस्टम पूरी तरह से कोलैप्स हो जाता है। ठीक, ये बातें समझ में आ गई आपको। अब यहाँ पे दो बातें बस समझनी है, इस रिपोर्ट को ज्यादा डिटेल ना पढ़ते हुए समझ लेना कि विश्व में जितनी भी जो पक्षियों की जो, जो मान्यता प्राप्त प्रजाति हैं, इनकी संख्या यहाँ पे देखिए अराउंड 11,000 के आसपास, उसमें देखेंगे लगभग आधे पर क्या हुआ, इस प्रकार का संकट आ गया है। तो ये एक जो है खतरनाक ट्रेंड है, बहुत ही नेगेटिव ट्रेंड है, जिसमें देखते हैं कि 39% प्रजातियों में उनकी पॉपुलेशन बढ़ ही नहीं रही है, केवल 7% जो है बर्ड की पॉपुलेशन बढ़ रही है और बाकी 37 प्रजातियों की संख्या जो है हम देखते हैं उसकी आ, कोई इंफॉर्मेशन हमारे पास नहीं मिल पाई। ठीक है, तो ये खतरनाक ट्रेंड है, याद रखना। आईयूसीएन एक महत्वपूर्ण ऑर्गेनाइजेशन होता है, International Union for Conservation of Nature, जो वैश्विक स्तर पर जितने भी एनिमल्स, प्लांट वगैरह के उनका जो उनकी स्थिति है कि वो संवेदनशील है या वो संकटग्रस्त है या फिर वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, किस प्रकार है, उन सभी की रिपोर्ट को ये मतलब रखता, पूरा डेटा कलेक्शन होता है। रेड डेटा बुक इन्हीं के द्वारा पब्लिश किया जाता है। किनके द्वारा? आईयूसीएन के द्वारा। इसी रेड डेटा बुक का जो है डेटा का यहाँ पे यूज किया गया है। ठीक है, तो ये बातें आपको याद रखनी है। अब यहाँ पे अगला देखते हैं कि भारत के संदर्भ में कौन सा डेटा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बर्ड देख रहे हैं, I hope ये बर्ड को आप पहचानते होंगे, अगर नहीं पहचानते तो आपको ये पहचानना आना चाहिए, क्योंकि एक दो तीन बार नहीं कई बार आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। ये है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, ठीक है, सोन चिड़िया कहते हैं, सोन चिड़ैया या सोन चिड़िया कहते हैं। ये क्या है? क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, अति संकट संकटग्रस्त है। ठीक है, जो एक समय जो है भारत का राष्ट्रीय पक्षी बनने में ये सबसे टॉप पे था, और सेकंड में जो है मोर यानी कि पावो क्रिस्टेटस का था। तो उसके पहले ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का नाम था, लेकिन कुछ कारणों से, खासकर उसके नाम बस्टर्ड वर्ड जो है एक नेगेटिव सेंस दे रहा था, और भी एक दो कारण थे जिसके कारण इनको जो इनका सेकंड रैंक कर दिया गया और मोर को जो है प्रायोरिटी मिल गई, और मोर को हम फिर हम राष्ट्रीय पक्षी कहते हैं पिकॉक को। ठीक, अब यहाँ भारत में जो देखते हैं कि 146 प्रजातियों के लिए क्या है, यहाँ पे एक उनके बेस पे क्या है एक कैलकुलेशन किया गया था, ट्रेंड को समझाने का प्रयास किया गया था, जिसमें लगभग 80% बर्ड के नंबर्स जो है कम हो गए हैं और यहाँ पे देखते हैं 50% में उनमें तीव्र स्तर की गिरावट दिखी गई है। ठीक है, तो यहाँ पे देखें कि साठ परसेंट, सॉरी, छह परसेंट से अधिक प्रजातियां की स्थिर आबादी दिखाती है और 14% जो है बढ़ती हुई जनसंख्या प्रवृत्ति को दिखाती है। ठीक है, तो यहाँ पे बस इतना समझें कि यहाँ पे सबसे अधिक संकटग्रस्त प्रजातियों में एंडेमिक स्पीसीज, स्थानिक प्रजातियां, शिकार के पक्षी यानी कि जो हंटिंग कर लेते हैं, जंगल और घास के मैदानों में वाली जो है प्रजातियां सबसे ज्यादा वो प्रभावित हुए हैं। ठीक है, तो ये एक खतरनाक ट्रेंड है कि एंडेमिक स्पीसीज यानी कि प्रजाति, स्थानिक प्रजातियां है ना, उनका जो है नुकसान मतलब वो हमेशा के लिए नुकसान हो सकता है। स्थानिक प्रजातियां आपके एग्जाम में कई दफा पूछा जा जा चुका है, है ना। स्थानिक प्रजातियां एंडेमिक स्पीसीज ऐसे स्पीसीज होते हैं, ऐसी प्रजातियां जो किसी विशेष क्षेत्र में मिलती हैं और पृथ्वी पर और कहीं पे नहीं मिलते, वो होते हैं स्थानिक प्रजाति। जैसे ऑस्ट्रेलिया के केस में हम कंगारू लेते हैं, तो कंगारू उस क्षेत्र का क्या है के बारे में बताता है जो सिर्फ वहीं मिलता है और कहीं नहीं मिलता। ठीक है, वो वहां का एंडेमिक स्पीसीज है। उसके बाद देखिए एग्जाम में ये भी पूछा जाता है, ये है महत्वपूर्ण एक लिस्ट जिसके बारे में आपको एग्जाम में पूछा जाता है, प्रीलिम्स में, मेंस में, दोनों में पूछा जाता है। ठीक है, राष्ट्रीय स्तर के, राज्य स्तर, दोनों एग्जाम में ये पूछा जाता है। तो क्या है इसे समझिए। तो यहाँ पे देखें इस लिस्ट को, और यहाँ पे लेफ्ट साइड में देख रहे हैं क्या है, ये है आपका ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड किस में आता है, ये आता है आपके क्रिटिकली इंडेंजर्ड में। ठीक है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड में अति संकटग्रस्त में आता है। जैसे कोई भी स्पीसीज जो है, अगर हम कहें उसके विलुप्त होने का, का अगर हम उसका क्रम समझें तो ये क्रम ये होता है कि आपको जनरली ये तीन जो आप देख रहे हैं एरो, ये तीनों एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि इनमें से सबसे ज्यादा संकटग्रस्त कौन सा स्पीसीज होगा। ठीक है, जो क्या है वल्नरेबल यानी कि संवेदनशील होगा, या इंडेंजर्ड यानी संकटग्रस्त होगा, या अति संकटग्रस्त होगा। चार गिवन ऑप्शन दिए होंगे, तो आप ये समझ समझना ये होता है एक्सटिंक्ट यानी कि विलुप्त हो जाना। जैसे कि एशियाई चीता विलुप्त हो गया है, और एशियाई चीता का संबंध हमारे छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश से था। ठीक है, जिसमें कि आप Guru Ghasidas national park, Kanha national park, और यहाँ पे देखते हैं कि ये जो पलामू टाइगर रिजर्व, इस क्षेत्र में क्या है, एशियाई चीता मिलता था, ठीक है। एशियाई चीता, cheetah is the world fastest animal, दुनिया का सबसे तेज जानवर है, ठीक है। वो भार, भारत के छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, इन क्षेत्रों में मिला करता था, जो विलुप्त हो गया। तो विलुप्त कैसे हुआ होगा? विलुप्त ऐसा हुआ होगा कि पहले यहां से इनके नंबर्स डिक्रीज होके आते हैं, ठीक है। तो एक समय क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, फिर उसके बाद एक्सटिंक्ट फ्रॉम द वाइल्ड यानी कि वनों से विलुप्त हो गया है, फिर वो हमेशा के लिए विलुप्त हो जाता है, ठीक है। उसकी कहीं प्रजाति वगैरह भूले भटके दिख जाएगी तो उसको फिर हम आप लाइक इन सीटू कंजर्वेशन के थ्रू या फिर हम देखते हैं कि एक्स सीटू कंजर्वेशन के थ्रू उनका जो है ब्रीडिंग करने का प्रयास करते हैं, ठीक है। तो टेक्नोलॉजी की मदद से उसे किया जा सकता है, ठीक। बस यहाँ पे ध्यान देना कि ये जो क्रम है यहाँ पे उसका फुल फॉर्म लीस्ट कंसर्न, ठीक है, यानी कि कम चिंता वाले, नियर थ्रेटन यानी संकट के नजदीक, ठीक है, वनरेबल यानी संवेदनशील, इंडेंजर्ड यानी कि संकटग्रस्त, क्रिटिकली इंडेंजर्ड यानी कि अति संकटग्रस्त, और यहाँ पे देखते हैं एक्सटिंक्ट फ्रॉम द वाइल्ड यानी कि वनों से विलुप्त, और एक्सटिंक्ट यानी कि हमेशा के लिए विलुप्त, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखना क्रिटिकली इंडेंजर्ड में आता है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, ये आपको एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है, ठीक। ये बातें बस समझनी थी। अब आगे देखें कि ये आता है कि संयुक्त राष्ट्र मरुस्थली रोकथाम अभिसमय कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 15, तो ये भी आपके एग्जाम के लिहाज से बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसे आप समझें कि आपने नाम सुना होगा पृथ्वी सम्मेलन, पृथ्वी सम्मेलन यानी अर्थ समिट सुने होंगे, है ना। तो अर्थ समिट 1992 में हुआ था रियो डी जेनेरो में फर्स्ट पहली बार, ठीक है। तो उसके वहीं से इसका जो है क्रिएशन हुआ है, वहीं से उसका उद्गम हुआ है। पहले समझते हैं इसका कंटेंट जो है, जो उसका डायनेमिक पार्ट को, फिर स्टैटिक की ओर चलेंगे। तो यहां पे याद रखना, इससे पहले कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 14 जो है कहां पे हुआ था, न्यू दिल्ली में हुआ था, ठीक है, जिसे आपके पीएससी एग्जाम में पूछा गया था। अब ये है उसके अगली बार जो है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी यानी कि उन देशों का समूह, उनको कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज कह दिया जाता है। तो उसका फिफ्टींथ मीटिंग, पंद्रहवां सत्र है, जो कहां पे हुआ है, कोटे डी आइवर, ठीक है, इसे हम अबिदजान भी कह सकते हैं वहां पे, ठीक है, कोटे डी या आइवरी कोस्ट, कोटे डी आइवर को आइवरी कोस्ट कहा जाता है, वहां का कैपिटल जो है वहां अबिदजान है। वहां पे देखते हैं ये बेसिकली एक पश्चिमी अफ्रीका कंट्री है, यहाँ पे हुआ था कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी का फिफ्टींथ मीटिंग। तो अगली बार ये एग्जाम के लिहाज से इंपॉर्टेंट है क्योंकि प्रीवियस पीएससी में पूछ चुका है, तो आने वाले समय में भी ये पूछा जा सकता है, ठीक है। ये किसके लिए है, मरुस्थलीकरण की रोकथाम के लिए, ठीक है। यहाँ पे यूएनसीसीडी एक वर्ड आता है, है ना, क्या आता है, यूएनसीसीडी, ये वर्ड का फुल फॉर्म समझिए, यूनाइटेड नेशन कॉम्बैट, ठीक है, United Nation Conference to Combat a Desertification, मरुस्थलीकरण के विरुद्ध संयुक्त राष्ट्र का जो है कॉन्फ्रेंस। मैं रिपीट करूंगा, United Nation Conference to Combat a Desertification, मरुस्थलीकरण के विरुद्ध यूनाइटेड नेशन का जो है कॉन्फ्रेंस। इस वर्ष का जो थीम था क्या है, भूमि जीवन विरासत अभाव से समृद्धि की ओर। खैर थीम याद न रखें तो भी चलेगा। Land life legacy from the scarcity to the prosperity, ठीक है। बस यहाँ याद रखें कौन सी जगह पे हुआ था, है ना, कौन सी जगह पे हुआ था, आइवरी कोस्ट या हम कहते हैं कोटे डी आइवर भी इसे कह सकते हैं, ठीक है, वहां के अबिजान वाले जगह पे, ठीक। ये बातें सभी को समझ में आ गई। अब यहाँ पे ध्यान देंगे इसका स्टैटिक पार्ट, इसका स्टैटिक पार्ट यहाँ पे देखें, इसका स्टैटिक पार्ट यहां से आप समझें कि अगर हम देखते हैं पृथ्वी सम्मेलन या अर्थ सम्मेलन, तो पृथ्वी सम्मेलन या अर्थ समिट जब देखते हैं तो ये अर्थ समिट वन, ठीक है, इसके बाद ये टू और ये थ्री है, ठीक है, ये तीनों के बारे में आपको जानना है, ठीक है। अर्थ समिट वन में छह महत्वपूर्ण दस्तावेज रिलीज किए गए थे। ये छह महत्वपूर्ण दस्तावेज क्या-क्या है, तो ये छह महत्वपूर्ण दस्तावेज हैं एजेंडा 21, ठीक है, एजेंडा 21 जिसका संबंध किससे है, आपके सतत विकास से है। सतत विकास का मतलब ये होता है कि डेवलपमेंट भी करते रहे हम और फॉरेस्ट यानी एनवायरनमेंट को बिना कोई नुकसान पहुंचाए, ठीक है। तो विकास का ऐसा स्वरूप जिसमें कि एनवायरनमेंट को न्यूनतम क्षति हो, या कह सकते हैं विकास भी चलता रहे और Environmental ग्रोथ भी चलता रहे, तो विकास के ऐसे स्वरूप को हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट या सतत विकास कहते हैं, ठीक है। सतत विकास के सत्रह लक्ष्य हैं जिसमें कि हम वर्ष 2030 में उस, उसे अचीव करना है, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान देना कि पृथ्वी सम्मेलन वन में क्या है, एजेंडा 21 जो है पहला दस्तावेज था, रियो घोषणा पत्र, Rio declaration, forest principle one सिद्धांत था, उसके बाद सीबीडी यानी कि है ना कॉन्फ्रेंस फॉर बायोडाइवर्सिटी, ठीक है, जैव विविधता पर जो है कॉन्फ्रेंस। उसके बाद देखते हैं यूएनएफसीसी है ना, United Nation Framework Convention to है ना फॉर क्लाइमेट चेंज, ठीक है, United Nation Framework Convention for climate change, जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र का जो है कॉन्फ्रेंस। और लास्ट यहाँ पे देख रहे हैं यूएनसीसीडी जिसका उल्लेख इसमें किया गया है। तो यूएनसीसीडी कहां से उसका उद्गम हुआ था, पृथ्वी सम्मेलन वन से। तो यूएनसीसीडी, ठीक है, यहाँ पे सुन लो, United Nation Conference to Combat Desertification. बाकी को मैं रिपीट कर देता हूं, यूएनएफ ट्रिपल सी का United Nation Framework Convention for a climate change, है ना, जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र का कॉन्फ्रेंस, सीबीडी यानी कॉन्फ्रेंस फॉर बायोडाइवर्सिटी, जैव विविधता पर कॉन्फ्रेंस, ठीक। तो ये जो महत्वपूर्ण छह दस्तावेज थे ये भी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और आने वाले समय में भी पूछे जाएंगे, क्योंकि वैश्विक स्तर पर Environment को संरक्षण करने का पहला ऑर्गेनाइज जो है यहाँ पे प्रयास किया गया था पृथ्वी सम्मेलन वन में, जो कहाँ पे हुआ था, वर्ष उन्नीस सौ बयानवे में। कहाँ हुआ था, रियो डी जेनेरो में, रियो डी जेनेरो या जेनेरियो में, ठीक है। ये पहला पार्ट है। दूसरा यहाँ पे देखते हैं कि ये जो है पृथ्वी सम्मेलन टू कब हुआ था, ठीक उसके दस वर्ष बाद, तो वर्ष दो हज़ार दो में। और पृथ्वी सम्मेलन टू उसके जो थ्री कब हुआ था, उसके फिर दस वर्ष बाद, तो ये कब हुआ था, दो हज़ार बारह में। तो यहाँ पे याद रखने का तरीका क्या है, पृथ्वी सम्मेलन वन और पृथ्वी सम्मेलन थ्री दोनों का जगह सेम है, रियो डी जेनेरो जो है ब्राजील में, ठीक है, कहाँ पे है, ब्राजील में। तो यहाँ पे याद रखना रियो डी जेनेरो जो है पृथ्वी सम्मेलन वन और थ्री दोनों का जो है सम्मेलन वहीं पे हुआ था ब्राजील के रियो डी जेनेरो में। और पृथ्वी सम्मेलन टू, अर्थ समिट टू जो हुआ था ये जो है साउथ अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में हुआ था, ठीक है, जोहान्सबर्ग में हुआ था, याद रखना बस, ठीक। ये होता पृथ्वी सम्मेलन के बारे में इंपॉर्टेंट डेटा जो आपको एग्जाम में कई दफा पूछा जाएगा फ्यूचर में भी और पास्ट में पूछा गया भी है, ठीक। तो ये बातें आपको सभी को समझ में आ गई। तो इस बार कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी कहाँ हुआ था, भारत की तरफ से कौन से प्रतिनिधि जो है उसमें पार्टिसिपेट किए थे, तो एनवायरमेंट मिनिस्टर जो है प्रकाश जावड़ेकर साहब जो है उसमें पार्टिसिपेट किए थे, ठीक। अब यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं कुछ महत्वपूर्ण बातें कि ग्लोबल लेवल पे जो है ऐसे कौन से महत्वपूर्ण प्रयास किए गए हैं कि इस डेजर्टिफिकेशन यानी मरुस्थलीकरण को रोकने के लिए। मरुस्थलीकरण को रोकना क्यों जरूरी है, क्योंकि ये जो है एक खतरनाक सिचुएशन है इकोसिस्टम का, जिसमें कि हम उस सॉइल में क्या होती है, सॉइल में किसी प्रकार की फ्लोरा और फौना का जो है वहां पे अस्तित्व खत्म हो जाता है, क्योंकि वहां पानी नहीं है, ठीक है, वहां पे क्या है सूखा है, तो वहां ग्रीनरी गायब हो जाती है, तो प्लांट्स गायब हो गए, तो प्लांट तो प्रोड्यूसर होते हैं, उत्पादक होते हैं, तो प्लांट यानी प्रोड्यूसर ही गायब हो जाएंगे तो फूड चेन तो नहीं बनेगी, फूड चेन नहीं बनेगी तो बायोडाइवर्सिटी नहीं बनेगी, बायोडाइवर्सिटी नहीं होगी तो फूड चेन यानी कि पूरा वहां पे इकोसिस्टम जो है अनबैलेंस होगा। तो ये बातें आपको समझनी है, ठीक। तो तीन महत्वपूर्ण यहाँ पे इसके प्रयास वैश्विक स्तर पे समझिए, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे इमेज में देखिए दो हज़ार उन्नीस की घोषणा, यही तो पूछा गया था प्रीवियस पीएससी में, ठीक है, ठीक है, प्रीवियस टू प्रीवियस पीएससी में कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी का जो है फोर्टीन मीटिंग, ठीक। तो पहला देख रहे हैं कि मरुस्थलीकरण को रोकने के लिए संयुक्त राष्ट्र का यूएनसीसीडी कॉन्फ्रेंस, ठीक है। तो उन्नीस सौ बयानवे में जो पहला जो हमने अभी पढ़, पढ़ा कि पृथ्वी सम्मेलन वन हुआ था, उसके बाद जो छह महत्वपूर्ण दस्तावेज रिलीज हुए थे, तो उसके बाद जो पहला मीटिंग कब हुआ था, उन्नीस सौ चौरानवे में स्टार्ट हुआ था, और वर्ष अभी दो हज़ार बाईस में देख रहे हैं उसका पंद्रहवां मीटिंग है, ठीक है। समझ में आ गया आपको, जिसमें कि हम देखते हैं पर्यावरण और विकास को, है ना, यानी कि उसको स्थायी भूमि प्रबंधन से जोड़ने वाली एक कानूनी रूप से बाध्यकारी अंतर्राष्ट्रीय समझौता, ये है पहला, ठीक, यूएनसीसीडी, ठीक है। इसमें देखते हैं कि दो हज़ार उन्नीस में दिल्ली घोषणा में कुछ बातें कही गई थी कि हम देखेंगे क्या बातें कही गई थी, भीम भूमि पर बेहतर पहुंच और प्रबंधन का आह्वान करती है, और बहुत सारी ये बातें कही गई हैं, that's it, इस उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अब यहाँ पे देखते हैं बोन चैलेंज, बोन चुनौती, चुनौती क्या है, एक वैश्विक ग्लोबल एफर्ट है। ग्लोबल एफर्ट में ये बातें आपको याद रखनी, ये दोनों बातें बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर नीचे कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट भी है, ठीक है, कि इसमें देखेंगे वर्ष दो हज़ार बीस तक हम ऐसे क्षेत्र जो क्या था जहां पे जो मरुस्थलीकरण में जो है चेंज हो गया है, जहां पे ग्रीनरी गायब है, प्लांट गायब है, एनिमल गायब, वो क्या है, मरुस्थल बन जाएगा। और मरुस्थल जो है खतरनाक कंडीशन होती है, मैंने बताया। तो 2020 तक क्या है, 150 मिलियन हेक्टेयर जो है उन क्षेत्रों को हम क्या करेंगे, वहां पे ग्रीनरी लाएंगे, वनस्पतियां उगाएंगे। और 2030 तक कितना लाएंगे, 350 मिलियन हेक्टेयर तक। ठीक, बस ये दो डेटा याद रखें, 2020 तक 150 और उसका डबल कर दें, 2030 तक क्या है 350, तो 300 यानी तीन, 300 से 350 आसपास जो है यहाँ पे क्या है मिलियन हेक्टेयर आसपास, इस प्रकार याद रख सकते हैं। इसका जस्ट डबल कर देना ना, एक्चुअल डेटा 350 है। समझ में आ गया आपको। अब यहाँ पे great green wall, great green wall कहाँ पे है, ये है आपके पश्चिमी अफ्रीका पर, पश्चिमी अफ्रीका पर है, जिसमें कि हम देखते हैं कि विश्व के सबसे गरीब क्षेत्र जिसका नाम है साहेल, ठीक है, उन क्षेत्रों में निवास करने वाले लोगों के जीवन स्तर में सुधार लाने के लिए हम क्या करेंगे, वहां पे जो डिग्रेडेड लैंड है, निम्नलिखित भूमि का क्या करेंगे, क्या करेंगे, पुनर्निर्माण करेंगे, वहां पे ग्रीनरी लाने का प्रयास करेंगे। ठीक है, अब भारत का ग्रीन वॉल कहाँ कह दिया जाए तो क्या बताएंगे आप, आप बताइए। The green wall of India, green wall of India आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है और डेफिनेटली पूछा जाएगा, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट जो है कंसेप्ट है डेजर्टिफिकेशन के जो है उसके गोल को पाने के लिए भारत के संदर्भ में। तो great green wall of India क्या है कि आप देखेंगे गुजरात जो क्या है अर्ध शुष्क क्षेत्र है, सेमी एरिड जोन है, वहां से लेते हुए हरियाणा और दिल्ली तक का क्या है करीब 1400 किलोमीटर, 1400 किलोमीटर क्या है लंबा, ये इसका लेंथ है, और इसका ब्रेड कितना है, चौड़ाई कितनी है, 5 किलोमीटर की पट्टी। मतलब समझ रहे हैं, गुजरात से हरियाणा दिल्ली के बॉर्डर तक हम देखेंगे 1400 किलोमीटर का लंबा डिस्टेंस, और उसमें क्या है 5 किलोमीटर की चौड़ी पट्टी तक हम क्या है एक ग्रीन बेल्ट बनाएंगे, एक क्या है ग्रीन बेल्ट बनाएंगे, इसे कहती हैं the great green wall of India. ठीक है, याद रखना 1400 किलोमीटर लंबा, 5 किलोमीटर चौड़ा। ठीक, अब बाकी बातें जो है काफी हैं। यहाँ पे वर्ल्ड सिनेरियो में ग्रेट ग्रीन वॉल जो अगर पूछा जाए तो यहाँ पे ध्यान देना कि अफ्रीकी संघ के द्वारा क्या है, यूएनसीसीडी, वर्ल्ड बैंक और यूरोपीय कमीशन के द्वारा क्या है, इनके कंट्रीब्यूशन से क्या है यहाँ पे ग्रेट ग्रीन वॉल बनाया गया है, जो पश्चिमी अफ्रीका वाले क्षेत्रों में यहाँ पे बनाया गया है। ठीक है, बस आज के सेशन में इतना ही महत्वपूर्ण current affairs था। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में कुछ और महत्वपूर्ण current affairs के साथ। Thank you so much, have a nice day.